यह अपने सभी भक्तों को ठीक उतनी ही करुणा और वातसल्ले के साथ गले लगाती हैं, जैसे कि एक माँ अपने छोटे से बच्चे को लगाती हैं, एक मोटे अनुमान के अनुसार भारत ही नहीं, बलकि करीब एक दर्जन देशों में जाकर लगभग चार करोल भक्तों को ग माची भी पुकारते हैं अपने बच्चों के लिए उनका आशीरवाद सिर्फ गले लगाने तक ही सीमित नहीं है बिना किसी स्वार्थ के दुनिया भर में जितने बड़े पैमाने पर उन्होंने जनकल्यान कारिक्रम चलाए हैं उसका आकलन करना तक मुश्किल है जो नजर आत को सहायता और पर्यावरन सनरक्षन कारिक्रम चल रहे हैं सभी के सभी अवल दरजे के अम्मा अपने से मिलने वाले एक एक भक्त को गले लगाती हैं उनके किसी कारिक्रम में चाहे जितनी भीड हो एक एक अनुयाई को उनका आशीरवाद मिलता है अम्मा का जन्म 1953 में केरल क आलपपाड गाउं के एक साधारन से परिवार में हुआ था उनका असली नाम सुधावनी था जब वह मातर पांच-छे वर्ष की बच्ची थी तभी से ईश्वर भक्ती और उपासना में उनका मन रम गया बच्पन से ही आध्यात्मिक और परोपकारी होने के चलते खुद ब खुद बड़ी संख्या में अनुयाई जुटने शुरू हो गए और लोग उन्हें माता अमरितानंद मैदेवी के नाम से जानने लगे आज भारत ही नहीं बलकि अमेरिका, यूरोप, कनाडा, अफरीका, साउथ अफरीका, श्रीलंका, जापान, आस्ट्रेलिया, मलेशिया, सिंगापूर आदी देशों में उनके अंगिनत भक्त उन्हें सिर्फ अम्मा के नाम से जानते हैं। एक आध्यात्मिक व्यक्ति हैं, खुद अम्मा के बहुत बड़े अनुयाई और प्रशंसक हैं, आखिर क्यों चलिए सुनते हैं सीधे उनी से। कच्छ में भूकम के बाद मुझे अम्मा के साथ लंबे समय तक काम करने का अनुभव मिला था। अम्मा ने हमेशा ही असक्त को ससक्त बनाने और वंचीतों को वरियता देने का मानविय यग्य किया है। आज देश ने स्वच्छता का अभ्यान शुरू किया। तो अम्मा उन शरुआती व्यक्तित्व में से थी जो इसे सफल बनाने के लिए आगे आई। गंगा तट पर जो गाउं बसे हैं उन गाउं में सवचाले बनाने के लिए उन्होंने सो कुरूर रुपे का भी दान दिया था। जिससे स्वच्छता को नया बन मिला। मैंने अम्मा के लिए कहा था और आज दोहराता हूं। स्नेह तिंडे, कारुण्य तिंडे, सेवन तिंडे, त्याग तिंडे, परियाय मान अम्मा। माता अम्रुतान नमै देवी भारत तिंडे महत्ताय। आज्धात्मिक पारंपरियत तिंडे, नैरव काशियन अर्थात अम्मा, प्रेम, करुणा, सेवा और त्याग की प्रतिमूर्ति है। वो भारत की आज्धात्मिक परंपरा की वाहक है। झाल आएंगात्मिक एपरा की वाहक है। लूख़ की प्रतिताय। झाल झाल